हेलो एवरीवन, आज है सेकंड फरवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं ईज Easy Trip Planner के बारे में, जिसको हम ईज माई ट्रिप के नाम से भी जानते हैं। और देखा जाए तो आज तकरीबन साढ़े पाँच परसेंट की तेज़ी है। एक्चुअली में तेज़ी और भी ज़्यादा बड़ी थी, तकरीबन सात परसेंट की तेज़ी यहाँ पर देखने को मिली थी। फिफ्टी वन रुपीज़ के आसपास ये इंट्राडे में गया था, बाद में करेक्शन सभी देखने को मिल रहे हैं। फोर्टी नाइन रुपीज़ के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। पिछले एक महीने में देखोगे तो पहले एक झटके में बेहतरीन तेज़ी आई थी, 52 के करीब गया था ये, बाद में गिरावट भी आई, 45 पे गया ये, उससे नीचे ही गया था। अब वापस से तेज़ी बनी है। बजट के बाद कहीं ना कहीं जो ट्रैवल से जुड़ी हुई कंपनी है, टूरिज्म से जुड़ी हुई कंपनी है, वहाँ पर तेज़ी देखने को मिल रही है। बात करेंगे उसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो यहाँ पर फोर्टी नाइन रुपीज़ का शेयर है, बाईस परसेंट की तेज़ी एक महीने में है। लेकिन अगर आप देखोगे तो इससे पहले भी जब इसने पचास रुपये से ऊपर जाने की कोशिश करी, हालांकि उससे ऊपर गया भी था, लेकिन वहाँ से करेक्शन बनी थी। इस बार दोबारा से उसने आज इंट्राडे में पचास रुपये से ऊपर का लेवल दिखा, लेकिन अभी करेक्शन चल रहा है और शायद मुझे लगता है कि एंड ऑफ the day पचास रुपये के नीचे ही ये क्लोज होता आपको नजर आ सकता है। एक साल का अगर हम ग्राफ देखेंगे तो दो परसेंट का मतलब गिरावट है, एक बड़ी गिरावट से गुजरा, शॉर्ट टर्म में बड़ी तेज़ी दिखाई थी, फिर वापस बड़ी गिरावट से गुजरा। देखो बीच बीच में जब ये तेज़ी दिखाते हैं तो बहुत बड़े मूव्स यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, लेकिन फिर वापस से गिरावट आती है, फिर तेज़ी दिखाते हैं, फिर वापस से गिरावट आती है। और एक्चुअली में जो कंट्रोवर्सी हुई थी हाल फिलहाल में मालदीव्स को लेकर, कहीं ना कहीं उसका इनको काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज मिला, क्योंकि इन्होंने अपना जो स्टांस था वो इंडिया की तरफ रखा था, क्लियरली रखा था, जिससे एक्चुअली मार्केटिंग में काफ़ी अच्छी हेल्प मिली, जो कि काफ़ी अच्छा मूव था इनका मार्केटिंग का, और एक बड़ी तेज़ी आई। और अभी जो बजट में अनाउंसमेंट भी हुई है गवर्नमेंट की तरफ से कि जो स्टेट गवर्नमेंट है उनको सेंट्रल की तरफ से टूरिज्म को डेवलप्ड करने के लिए ज़ीरो इंटरेस्ट पर लोन भी दिए जाएंगे, और ये बड़ी बात है, ये बड़ी बात है। और आने वाले टाइम में जो रिलीजियस टूरिज्म है वहाँ पर भी आपको इजाफा देखने को मिलेगा। तो जो जो कंपनियां इस सेक्टर से जुड़ी हुई है, चाहे वो होटल कंपनियां हो, चाहे वो ट्रैवल कंपनियां हो, एक बड़ी तेज़ी वहाँ पर देखने को मिली। और आज कहीं ना कहीं ईजी ट्रिप प्लानर में भी वो तेज़ी देखने को मिल गई है हमें, और अच्छी खासी रफ्तार है। और वॉल्यूम्स भी अगर हम देखेंगे यहाँ पर तो तकरीबन साढ़े छः करोड़, साढ़े छः करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर्स यहाँ पर ट्रेड होते नजर आए। कंपनी का ग्राफ अगर हम देखेंगे तो कंपनी एक्चुअली प्रॉफिटेबल है according to money control user. बेचने की बात कोई नहीं कर रहा है, हर कोई कह रहा है खरीदारी करो, खरीदारी करी है तो यहाँ पर बने रहो। कंपनी में अगर आप देखोगे तो कंपनी में डिविडेंड की जहाँ तक बात करें तो हाँ, इस बार इन्होंने पे करा है, मतलब दस पैसा पर शेयर का पे ज़रूर करा था दो हज़ार तेईस में, बाईस में पे नहीं किया था। दो हज़ार इक्कीस में इसने कुल मिलाकर तीन रुपये का आपको डिविडेंड पे किया था, लेकिन तब शेयर प्राइस बहुत ज़्यादा भी थी। रीज़न ये है कि आपको देखने में लगता है कि शेयर प्राइस अभी पचास रुपये के आसपास का है, लेकिन एक्चुअली में इसने एक ही साल में आपको दो बार बोनस दे दिया था।
शेयर मल्टीप्लाई हो गए यहाँ पर 2022 में, और एक ही साल में ये स्प्लिट भी हो गया था और ज़्यादा शेयर मल्टीप्लाई हो गए यहाँ पर। तो यही वजह भी है कि आपको देखने में पचास रुपये लगता है कि बहुत सस्ता है, लेकिन एक्चुअली में अगर आप देखोगे तो इसका जो वैल्यू है वो कई ज़्यादा बड़ा है, क्योंकि दो बार बोनस दिया है, एक बार स्प्लिट हुआ है, उसके चलते कहीं ना कहीं शेयर जो है वो कई गुना मल्टीप्लाई होता नजर आया आपको। और एक्चुअली में इसका वैल्यूएशन अगर हम निकालेंगे तो वो सस्ता नहीं है। यहाँ पर अगर आप इनका पी रेशियो देखेंगे तो वो एक्चुअली में 57 का है, सेक्टर पी 76 के आसपास का देखने को मिल ज़रूर रहा है। कोई भी एनालिस्ट खरीदारी करने की यहाँ पर बात नहीं कर रहा है। जहाँ तक इनकी फिनेंशियल्स की तरफ अगर हम देखें तो फिनेंशियल्स डेफिनेटली इनके अच्छे थे। लास्ट क्वार्टर के नंबर्स काफ़ी अच्छे थे इनके, 145 करोड़ के आसपास का इनका रेवेन्यू था और 47 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था इनका, जो कि काफ़ी अच्छा प्रॉफिट है ये, क्योंकि जनरली इनके मार्जिन्स कम होते हैं लेकिन इनके मार्जिन अच्छे यहाँ पर देखने को मिले। लेकिन आपको बता दें कि इससे पहले भी एक दिसंबर क्वार्टर में काफ़ी अच्छा जंप देखने को मिला ज़रूर था। आप देखिए यहाँ पर 112 करोड़ से 140 करोड़ का इनका रेवेन्यू गया था। इवन प्रॉफिट में भी अच्छी खासी तेज़ी थी। इवन लास्ट फाइनेंशियल ईयर में, सॉरी लास्ट क्वार्टर में भी काफ़ी अच्छा था, मतलब सितंबर में उससे पहले का, लेकिन फिर भी शेयर प्राइस में तेज़ी नहीं थी। शेयर प्राइस में, में जो तेज़ी देखने को मिली उसकी वजह यही है कि लक्षद्वीप वाला जो मामला हुआ उसने काफ़ी ज़्यादा हेल्प किया इनको। इसके बाद अगर हम देखें तो जो रिलीजियस टूरिज्म बढ़ रहा है, गवर्नमेंट की जो अनाउंसमेंट हो रही है लगातार, वो यहाँ पर काफ़ी अच्छे हेल्प कर रही है इनको और कहीं ना कहीं अच्छा भी है। लेकिन अगेन मैं कह दूँ कि ये इकलौते नहीं है, ये इकलौते नहीं है जिसको बेनिफिट होगा। अगर हम टूरिज्म वगैरह की बात करें तो सबसे बड़ा भैया I R C T C ही है, जो, जो कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे जो रिलीजियस टूरिज्म आता है, ट्रेन के जरिए लोग ट्रैवल वगैरह करते हैं, इवन फ्लाइट टिकट भी I R C T से बुक हो रही है, ठीक है। तो वहाँ पर I R C T C definitely एक बहुत बड़े प्लेयर के तौर पर है। इसके अलावा मेक माई ट्रिप से लेकर कई सारी कंपनीज है और इवन छोटी छोटी कंपनी तो बहुत सारी है। और ईज़ माई ट्रिप एक्चुअली में छोटी कंपनी थी, अभी एक्चुअली में काफ़ी ज़्यादा बज़ इसका क्रिएट हुआ और एक बहुत बड़ी कंपनी आ रही है इसी सेक्टर में अपने मतलब डिस्टर्ब करने के लिए, और वो है अदानी। अगर आप देखोगे तो अदानी की एडवर्टीजमेंट भी यहाँ पर चल रही है, अदानी वन करके। तो यहाँ पर काफ़ी बड़े टू मतलब जो टिकट बुकिंग के ऊपर, होटल बुकिंग के ऊपर काफ़ी सारे डिस्काउंट वगैरह दिए भी जा रहे हैं। तो अदानी मेरे हिसाब से आने वाले टाइम में हर उस सेक्टर में जा रहा है जहाँ पर अच्छा खासा पैसा बन रहा है। और अदानी की सबसे बड़ी खासियत यह है कि इनके पास भैया कंट्रोल है एयरपोर्ट्स के। तो जिस दाम में आपको ईज़ माई ट्रिप से टिकट मिलेगी फ़्लाइट की, उससे काफ़ी सस्ते दाम पर आपको टिकट मिल जाएगी अदानी वन से। अगर आप चाहो तो कंपेयर भी कर सकते हो, और शुरुआती दौर है ये इनका, ठीक है। तो हैवी डिस्काउंट्स आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएंगे। तो कहीं ना कहीं मैं मान के चल रहा हूँ कि कंपटीशन जो है वो बड़े प्लेयर से भी अब इनको फेस करनी पड़ेगी, छोटे प्लेयर्स भी यहाँ पर है, I R C T C भी एक, एक बहुत बड़ा प्लेयर है। तो ये इकलौते नहीं है।
तो ये मानना कि भैया यही कंपनी अच्छा करेगी ये ऐसा नहीं, बल्कि आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा मार्जिन को लेकर टक्कर होने वाली है, क्योंकि जितने कैश के साथ अदानी आ रहा है उतने कैश के साथ शायद ये लोग कम्पीट भी ना कर पाए। और अगर आप देखोगे तो टिकट बुकिंग में कई सारी ऐप्स वगैरह भी आपको देखने को मिल जाएगी जो जो मतलब एंट्री कर रही है बड़े पैमाने पर इंडिया में। तो कहीं ना कहीं इनका जो बिजनेस होने वाला है वो बहुत ही छोटे मार्जिन का होने वाला है आने वाले टाइम में। और देखो दिसंबर के नंबर डेफिनेटली अच्छे आएंगे, क्योंकि दिसंबर का जो क्वार्टर रहा है वो छुट्टियों का मतलब हॉलीडे सीजन होता है। इसके अलावा अगर आप देखो तो वर्ल्ड कप भी था दिसंबर क्वार्टर में, तो कहीं ना कहीं अच्छे खासे फ़ायदे उनको हो, होते नज़र आए होंगे। तो अभी तक रिजल्ट्स आए नहीं हैं, जैसे आएंगे उसके बारे में भी हम बात करेंगे। लेकिन शेयर होल्डिंग को लेकर देखा जाए तो प्रमोटर के पास 64.30% का स्टेक है। अब प्रमोटर ने काफ़ी सारे शेयर्स बेचे हैं, तकरीबन 74.90% से घटकर ये यहाँ पर आए हैं। इससे पहले जब मैंने इस चीज़ के बारे में बात करी तो काफ़ी सारे कमेंट्स आए थे कि भैया प्रमोटर को अपने बिजनेस को एक्सपांड करना है, पैसा चाहिए, कहाँ से लेकर आएंगे। तो यहाँ पर मैं ये कह दूँ कि चलो प्रमोटर के लिए आप ये चीज़ कह सकते हो, लेकिन म्यूचुअल फंड का क्या, 0.64% से म्यूचुअल फंड ऑलमोस्ट यहाँ पर 90% का स्टेक बेच चुके हैं, 0.06 पर आ चुके हैं ये। डोमेस्टिक की अगर हम बात करें तो 2.30% का स्टेक है, एफ आई के बाद 2.18% का स्टेक है। यहाँ पर खरीद कौन रहा है? खरीदने वाले भैया इंस्टीट्यूशंस नहीं है। अगर प्रमोटर ने 10% से भी ज़्यादा का स्टेक यहाँ पर बेच दिया है तो आप यहाँ पर बाइंग एक्चुअली में इंस्टीट्यूशन से भी तो आनी चाहिए, लेकिन वो नहीं आई है। बाइंग कहाँ से आई है? रिटेल इन्वेस्टर ने खरीदा है, आपने और हमने खरीदा है। यहाँ पर 10.94% से कहाँ पर आ गए ये 21.94। जो 11% प्रमोटर ने बेचा, म्यूचुअल फंड ने बेचा, वो किसने खरीदा? रिटेल इन्वेस्टर ने यहाँ पर खरीदा हुआ है। तो मैं उसकी बात कर रहा हूँ यहाँ पर कि चलो प्रमोटर अगर बेच रहे हैं अपने बिजनेस को एक्सपांड करने के लिए, लेकिन वो भी तो देखो कि वो पैसा क्या प्रमोटर ने बिजनेस में डाला भी है कि नहीं, वो भी एक बहुत बड़ी बात है, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो अदर पार्टीज़ में कई सारे ऑपरेटर छुपे होते हैं, उनकी होल्डिंग 9.12% की थी, आज भी उनकी होल्डिंग 9.8 उतनी ही है। खरीदारी सिर्फ और सिर्फ रिटेल इन्वेस्टर्स ने करी हुई है, और जो मेरे हिसाब से काफ़ी बड़ा रेड फ्लैग है यहाँ पर। और देखो ये वो सेक्टर है जहाँ पर बहुत सारी कंपटीशंस देखने को मिलने वाली है आपको, और यही वजह है कि मैं लॉन्ग टर्म के लिए तो यहाँ पर मैं कभी नहीं बैठूंगा। यहाँ पर आप चाहो तो स्विंग ट्रेड कर सकते हो, और मैंने कई बार इसके ऊपर वीडियो बनाया है जहाँ पर मैंने स्विंग ट्रेड की ही बात करी है। मैंने ये चीज़ आपको क्लियरली कहा है कि अगर ईज माई ट्रिप में अगर आप एंट्री कर रहे हो तो सीधी सी बात यहाँ पर यह है कि आपको स्विंग ट्रेड ही यहाँ पर करना है। 37-38 रुपीज़ का लेवल जो है वो बाइंग का लेवल बनता है, 45 से 50 का जो लेवल होगा वो प्रॉफिट टेकिंग का लेवल यहाँ पर बनेगा, ये मेरा मानना है। और अगेन ये चार्ट के ज़रिए मैं मैं ये कह रहा हूँ, ठीक है, मेरी यहाँ पर कोई बाई सेल रिकमेंडेशन नहीं है। अगर आप ऐसा कर रहे हो तो उसका डिसीजन आप ही का होना चाहिए। वीडियो को यहाँ पर एंड करता हूँ, पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल वगैरह पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और ईजी ट्रिप प्लानर के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.